हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएँ।
होली के इस पावन पुनीत अवसर पर आप सभी को होली की ढेर सारी अनंत अशेष शुभकामनाएँ। होलिका दहन के साथ ही आपके जितने भी नकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक जो विचार है, सारे दहन हो जाए और आपके जीवन के अंदर निरंतर सकारात्मक ऊर्जा का, सकारात्मक शक्ति का, सकारात्मक विचारों का संचार हो, ऐसी मेरी शुभकामनाएँ हैं, ऐसे मेरा विश्वास है, ऐसी मेरी आशा है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपरा की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसके भाग 26 में। आज जो हमारा है ये अपरा के पद्य भाग की आखिरी सीरीज होगी, अगली सीरीज में गद्य शुरू हो जाएगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देश उठेगा गौरवशाली परंपरा, नंदलाल जोशीकृत जो है वहाँ से प्रश्नों का संकलन, और ये क्या है हम आगे प्रश्नों में संकलन कर रहे हैं इस चीज़ का। नंदलाल जोशी का जन्म कहाँ हुआ था? बाड़मेर, राजस्थान में। आगे हम बात करें तो नंदलाल जोशी जी की पूज्य माता जी किनके पदों का गान करती थी? तो भगवान श्री कृष्ण के पदों का वो गायन किया करती थी। नंदलाल जोशी ने राष्ट्र प्रेम व ईश भक्ति के कितने <coughs> भजनों की रचना की है? तो 211 तो राष्ट्र प्रेम के गीतों की इन्होंने रचना की है और 161 ईश भक्ति, ईश्वर भक्ति से संबंधित गीतों की रचना की है इन्होंने। और इनके गीत को बाबा रामदेव भी कई बार अपने मंचों से उसको प्रस्तुति देते हैं, गायन देते हैं। नंदलाल जोशी की प्रमुख रचनाएं हैं प्रेरणा पुष्पांजलि और भक्ति हिलोर। प्रेरणा पुष्पांजलि और कौन सी है? भक्ति हिलोर। अपरा में जो संकलित नंदलाल जोशी के दो गीत हैं। अब अपरा जो हमारा ये अध्याय, इसमें कौन से दो गीत और वो कौन से? एक तो देश उठेगा शीर्षक से, एक है गौरवशाली परंपरा से। पूछा जा सकता है अपरा में संकलित नंदलाल जोशी के कितने गीत हैं, तो दो गीत हो जाएंगे। एक प्रश्न ये हो गया, कौन कौन से हैं? देश उठेगा और गौरवशाली परंपरा। अगला देखिए, किस गीत में कवि आह्वान करता है कि केवल अधिकारों के प्रति जागरूक होने से काम नहीं चलने वाला, हमें अपने कर्तव्यों को भी नहीं भूलना चाहिए। तो किस गीत में ये देश उठेगा गीत के अंदर ये आह्वान किया जाता है कवि के द्वारा। कवि के अनुसार भारतवासी किस क्षेत्र में विश्व में सिरमौर थे? ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में। कवि ने परम ज्ञान का भंडार किस देश को कहा है? भारत भूमि को, भारत को परम ज्ञान का भंडार कहा है कवि ने।
कवि के अनुसार किस प्रकार का देश या कैसा देश कभी भी यश प्राप्त नहीं कर सकता? जो परावलंबी देश है, दूसरों पर निर्भर है, परावलंबी है, वो देश कभी भी यश प्राप्त नहीं कर सकता। विविध विधाएं फैली भू पर अपने हिंदुस्तान से, पंक्ति में अलंकार है अनुप्रास अलंकार। गौरवशाली परंपरा गीत के अनुसार अखिल विश्व को जीवन देती है। तो गौरवशाली परंपरा जो गीत है उसके अनुसार भारत भूमि है, भारत की दो धरती है, वो अखिल विश्व को जीवन देने वाली है। बस उनको ही अपना मान, कवि किनको अपना मानने की बात कर रहे हैं? जो भारत की मिट्टी से प्रेम करते हैं, जो भारत की भूमि से प्रेम करते हैं, कवि ने बस उनको ही अपना मानने के लिए कहा है। विष पीकर भी नहीं मरा, तो विष पीकर कौन नहीं मरे थे? भगवान शिव, इस अध्याय के अनुसार। और वैसे भगवान शिव विकल्प में नहीं आए और कोई भक्तों के संदर्भ में आए तो मीरा भी विष पीकर नहीं मरी थी, वो भी आप ध्यान रखिएगा। अनुसंधान के लिए क्या आवश्यक है? अनुसंधान के लिए क्या आवश्यक है? ध्यान का एकाग्र होना, एकाग्रचित होना किसी भी प्रकार के अनुसंधान के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और भारत को सावधान रहना, भारत को <coughs> किन से सावधान रहना? जो देश विघातक षड्यंत्रों से, जो देश के प्रति षड्यंत्र रचे जाते हैं उनसे भारत को सावधान रहना है। कवि स्वतंत्र भारत से क्या आशा करता है? तो नवीन तेज और चेतना लेकर सिर से खड़ा हुआ भारत जो है दुष्टों का दृढ़तापूर्वक दमन करे, ये स्वतंत्र भारत से कवि है जो आशा रखता है, करता है। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे इस कक्षा में कुछ विशेष प्रश्न। शेयर ज़रूर किया करें आप, लाइक और कमेंट भी किया करें।